घोटाले में लालू यादव दोषी करार पाए गए हैं। डोरांडा केस में लालू यादव दोषी करार, चारा घोटाला के पांचवें केस में भी लालू दोषी करार हो चुके हैं। LALU PRASAD YADAV चारा घोटाले के डोरांडा केस में भी दोषी ठहराए गए हैं। ये मामला डोरांडा कोषागार से एक सौ उनतालीस करोड़ रुपए की अवैध निकासी से जुड़ा हुआ है। रांची स्थित CBI की स्पेशल कोर्ट ने यह फैसला सुनाया है। फिलहाल सजा का ऐलान होना बाकी है। अगर तीन साल से कम की सजा होती है तो यहीं से लालू को जमानत मिल जाएगी। अगर ऐसा नहीं होता तो लालू को कस्टडी में लिया जाएगा। इससे पहले LALU PRASAD YADAV को चारा घोटाले से जुड़े चार मामलों में करीब चौदह साल की सजा सुनाई गई थी। साथ ही उनको 60 लाख रुपए का जुर्माना भी भरना पड़ा था। फिलहाल लालू यादव जमानत पर बाहर हैं कि उनकी उनकी जो स्वास्थ्य स्थिति है वो ठीक नहीं है, जिसके कारण वो बाहर आए थे जेल से। लेकिन आज जब इस चारा घोटाले मामले के पांचवें मुकदमे पर फैसला हुआ तो फैसला लालू यादव के पक्ष में नहीं आया है। हालांकि अभी सजा जो है वो सुनाई जाएगी कि लालू यादव को कितने साल की जेल होगी, या फिर अगर इस दौरान अदालत की ओर से तीन साल की सजा उनको सुनाई जाती है जेल में जाने की तो उनको जमानत मिल जाएगी। लेकिन अभी भी संशय जो है, जो सवाल है वो अभी भी बरकरार है कि आखिर कितने साल की सजा लालू यादव को सुनाई जाएगी। और ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संवाददाता सूरज कुमार लाइव जुड़ चुके हैं रांची से। सूरज, देखिए जो चारा घोटाला मामला है, पांच मुकदमे दर्ज किए गए थे, चार में दोषी पाए गए थे चौदह साल की सजा काटने के बाद अब पांचवें में भी दोषी पाए गए हैं लालू यादव। क्या कुछ अपडेट्स हैं आपके पास, अदालत की ओर से क्या कुछ फैसला आया है सामने?
देखिए, ज़ाहिर तौर पर कयास ये लगाया जा रहा था कहीं ना कहीं लालू यादव को इस केस से राहत मिल सकती थी, लेकिन जिस तरह से आज CBI कोर्ट ने LALU PRASAD YADAV को दोषी करार दिया है, ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं पार्टी के साथ साथ जो अन्य जो उनके परिजन हैं, उनके फैमिली के लोग हैं, उन्हें काफी झटका लगा, क्योंकि सभी लोग ने यह कयास लगाया था कि लालू यादव को इस केस में भी बरी मिल सकती है उनके हेल्थ ग्राउंड को लेकर।
हम्म।
लेकिन आज कोर्ट CBI की विशेष अदालत ने लालू समेत कुल पचहत्तर लोगों को दोषी करार दिया और साथ ही चौबीस लोगों को साक्ष्य के अभाव में बरी करी है।
हम्म।
तो ऐसी स्थिति में जो सजा की अवधि है या फिर जो सजा के अवधि के साथ साथ जो जो ये माफ कीजिएगा, सजा के अवधि के साथ साथ जो अन्य प्रक्रिया है वो आठ फरवरी को मुकर्रर किया गया, यानी आठ तारीख माफ कीजिएगा अठारह फरवरी को अगली सुनवाई के दौरान ये पता चले कि LALU PRASAD YADAV को कितने साल की सजा हुई है और कितने कितने का सजा के साथ साथ जो हेल्थ ग्राउंड है उस पर कोर्ट की क्या रुख होती है ये 18 फरवरी को पता चलेगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन कुछ ही देर के बाद जिस तरह से सजा की माफ कीजिएगा जो जिस तरह से लालू यादव को दोषी करार दिया, ऐसी स्थिति में कोर्ट के बाहर जो उनके समर्थक है वो काफी काफी मायूस नजर आ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और कहीं ना कहीं लोग का यह भी कहना कि हेल्थ के ग्राउंड पर लालू यादव की जो सजा है वो कम होनी चाहिए। लेकिन ऐसी स्थिति में जो लालू प्रसाद के जो अन्य परिजन है उनका कहना है कि हमारी हमारे जो लोग हैं वो न्याय के लिए ऊपर न्यायालय तक वो जाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं लोगों में कहीं ना कहीं मायूसी साफ तौर पर नजर आ रही है। जी पूजा।
बिल्कुल, देखिए जिस तरह से जब वो एयरपोर्ट पहुंचे थे और लालू समर्थकों ने उनका जोरदार स्वागत किया था, कहीं ना कहीं अदालत की ओर से जोरदार झटका जो है वो लालू परिवार को भी मिला है और साथ ही समर्थकों को भी मिला है। ऐसे में कहीं ना कहीं देखिए परिवार भी पहले से सूद, सोच के आया होगा सूरज की जेल या बेल जो भी होता है उसके आगे क्या कुछ अब कदम उठाए जाएंगे परिवार की ओर से, समर्थकों की ओर से, इन तमाम मुद्दों को पहले ही सोच लिया होगा परिवार ने। ऐसे में यह भी कहा जा रहा है कि अगर तीन साल के अवधि की सजा उनको सुनाई जाती है तो कहीं ना कहीं रिहाई के लिए, बेल के लिए याचिका डाली जाएगी ताकि उनको बेल मिल सके और वो बाहर ही रह सके अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखने के लिए।
देखिए, जाहिर तौर पर कहीं ना कहीं LALU PRASAD YADAV पिछले कई सालों से अस्वस्थ चल रहे हैं। आपने देखा कि रांची के साथ साथ दिल्ली के एम्स तक उनकी यहाँ पे विशेष ट्रीटमेंट की गई। लालू यादव लगातार बीमार चल रहे थे, उनके किडनी में इन्फेक्शन थी, उनके लीवर में प्रॉब्लम था। तो ऐसी स्थिति में LALU PRASAD YADAV लंबे समय से बीमार चल रहे थे, वो बेड रेस्ट में थे।
हम्म।
तो ऐसी स्थिति में पच्चीस साल पुराना ये लगभग एक सौ चालीस करोड़ का जो ये मामला आया, तो ऐसी स्थिति में जिस तरह से LALU PRASAD YADAV दोषी करार दिए गए, तो ऐसी स्थिति में उनके हेल्थ के साथ साथ जो उनकी मुश्किलें हैं वो भी और कहीं ना कहीं बढ़ता नजर आ रहा है।
हम्म। हम्म।
लेकिन अब क्या है कि अब जो CBI के जो विशेष कोर्ट है, अब सबकी निगाहें अठारह फरवरी के अठारह फरवरी के जजमेंट पे टिकी हुई कि आखिरकार CBI के जो विशेष अदालत है अठारह तारीख को कितने साल का सजा LALU PRASAD YADAV को सुना सकती है, क्योंकि लालू प्रसाद के साथ साथ कुल पचहत्तर लोग और भी हैं जिन्हें सजा सुनाया जाएगा।
हम्म। हम्म। जी।
अगर हम आज की बात करें तो इसमें जो सजा के, जिसमें जो लोगों ने जिस लोगों ने जिस लोगों को दोषी करार दिया गया, उसमें कुछ लोग का जो लिस्ट हमारे पास है, जिसमें अशोक कुमार साहू को तीन साल की सजा दी गई है, संदीप कुमार मल्लिक को तीन साल की सजा और एक लाख का जुर्माना कोर्ट के तरफ से लगाया गया है, सुनील कुमार सिन्हा को तीन साल की सजा और दो लाख का जुर्माना यहाँ पे लगाया गया है, सुलेखा देवी ये भी आरोपी है, इन्हें तीन साल की सजा और दो लाख का जुर्माना, ध्रुव भगत को तीन साल की सजा और पचहत्तर हजार का जुर्माना यहाँ पर लगाया गया।
हम्म। हम्म।
तो ऐसी स्थिति में जो लालू यादव की जो जजमेंट है वो अठारह फरवरी को आना है।
हम्म। हम्म।
अब ये देखना कि अठारह फरवरी को LALU PRASAD YADAV को कितने साल की सजा होती है और कितने लाख का, कितने का मुआवजा यहाँ पे कोर्ट के तरफ से लगाया जाता है।
जी।
जी।
चलिए ठीक है, तीन दिन का और इंतजार कर लेते हैं। देखने वाली बात होगी कि अदालत की ओर से क्या कुछ फैसला अठारह फरवरी को सुनाया जाएगा। हालांकि सबकी निगाहें इसी पर है क्योंकि लोकप्रियता जो है लालू यादव की काफी ज्यादा है और ऐसे में उनका स्वास्थ्य भी ठीक नहीं होता। देखना होगा कि राहत उनको दी जाती है अदालत की ओर से या फिर मुश्किलें और ज्यादा आगे बढ़ेगी। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए आप।